नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि Raghuram Rajan पर केंद्रीय मंत्री ashwini vaishnaw ने बड़ा बयान दिया है, जहां पर उन्होंने ये कहा कि Raghuram Rajan नेता बन गए हैं और किसी के इशारे पर जो है हमला कर रहे हैं, किसी के इशारे पर शैडो बॉक्सिंग करते नजर आ रहे हैं, ऐसा केंद्रीय मंत्री ashwini vaishnaw का कहना है। आखिर केंद्रीय मंत्री ashwini vaishnaw ने यह बड़ा बयान क्यों दिया है और क्या कुछ उन्होंने कहा है, विस्तार से जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि हाल ही फिलहाल में Raghuram Rajan द्वारा एक बयान दिया गया था, एक टिप्पणी की गई थी, जहां पर उन्होंने कहा था कि प्रोडक्शन लिंक्ड एसओसी जो है इंसेंसिटिव पीएलआई की स्कीम के तहत भारत में मोबाइल फोन नहीं बनाए जा रहे हैं, उन्हें बस असेंबल किया जा रहा है। राजन के इसी बयान पर उन्होंने वैष्णव से सवाल भी पूछा था, जिसके बाद केंद्रीय मंत्री ashwini vaishnaw ने उन पर हमला बोला। केंद्रीय मंत्री ashwini vaishnaw ने कहा जो है जो भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के पूर्व गवर्नर Raghuram Rajan पर निशाना साधा और कहा कि राजन एक ऐसे नेता बन गई है जो किसी और से पीछे से वार कर रहे हैं। वैष्णव की यह टिप्पणी राजन के कथित बयान पर आई है, जिसमें एक सवाल पर उन्होंने कहा था कि भारत प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव यानी पीएलआई की योजना के तहत मोबाइल फोन का निर्माण नहीं करा, बल्कि केवल उन्हें असेंबल करा। ashwini vaishnaw ने कहा कि जब अच्छे अर्थशास्त्री राजनीतिज्ञ बन जाते हैं तो वे अपनी आर्थिक समझ खो देते हैं। Raghuram Rajan नेता बन गए हैं, अब उन्हें खुलकर सामने आना चाहिए, चुनाव लड़ना चाहिए, चुनाव कराना चाहिए और राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेना चाहिए। पीछे से वार करना कोई अच्छी बात नहीं, वह किसी और की ओर से ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं। वैष्णव ने कहा कि अगले दो वर्षों में भारत इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण में 30% से अधिक का मूल्यवर्धन हासिल करेगा। उन्होंने कहा कि इसके अलावा तीन कंपनियां जल्द ही दुनिया के लिए महत्वपूर्ण मोबाइल फोन घटकों का विनिर्माण करेगी। रेलवे, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री वैष्णव ने कहा कि हर देश जिसने इलेक्ट्रॉनिक्स का निर्माण शुरू किया है उसने पहले कंप्लीटली नॉकडाउन जो है सीकेडी घटकों, सेमी नॉकडाउन एएसकेडी को लाने और उत्पाद को असेंबल करने का रास्ता अपनाया। इसके अलावा सिस्टम के उत्पादन के बाद विभिन्न घटकों का उत्पादन होता है। उन्होंने कहा कि मैं राजन से अर्थशास्त्री बने रहने या राजनीतिज्ञ बने का बनने का अनुरोध करता हूं। वैष्णव ने कहा कि आज वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला आदि जो है काफी जटिल है और कोई भी जो है इस वक्त अगर आप कहेंगे तो उनका कहना है कि आज वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला इतनी जटिल है कि कोई भी देश ऐसा नहीं जो 40% से जो है आ, किसी भी तरीके से अधिक मूल्यवर्धन का दावा कर सके। वैष्णव के अनुसार 40% हाई मूल्यवर्धन है जो कोई भी देश अपने इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण के लिए दावा कर सकता है और भारत दो साल से भी कम समय में 30% से अधिक मूल्यवर्धन तक पहुँच जाएगा। वैष्णव ने तंज कसते हुए कहा, जिस तरह से Raghuram Rajan वार कर रहे हैं यह उचित बात नहीं है। वह बहुत ही निपुण अर्थशास्त्री है। मैं उनसे अर्थशास्त्री बने रहने या राजनीतिज्ञ बनने का अनुरोध करता हूं। बता दें कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आरबीआई के पूर्व गवर्नर राजन कुछ देर के लिए राजस्थान में Congress नेता Rahul Gandhi के साथ थे। और सिर्फ ये पहली बार नहीं है जब Raghuram Rajan इस तरीके से उनके साथ नजर आए या इस तरीके से जो है उनके साथ है। इससे पहले भी Raghuram Rajan जो है कई ऐसे इंसिडेंट्स हैं जहां पर वो Rahul Gandhi के साथ नजर आए हैं। जैसे कि हम आपको बता दें कि जो है उन्होंने हाल ही फिलहाल में 2022 में Rahul Gandhi से क्या जो है Raghuram Rajan ने इंटरव्यू भी लिया था। उस इंटरव्यू में Raghuram Rajan का एक इंटरव्यू था जिसमें Rahul Gandhi ने राजन से ये भी कहा था कि आज की दुनिया में सब जगह नफरत फैली हुई है, यूक्रेन से लेकर कई जगह देख लीजिए तो भारत इसमें दुनिया को दिशा दे सकता है, भारत बड़ी भूमिका जो है निभा सकता है। इस पर राजन ने कहा था कि लोकतंत्र हमारी ताकत है, बहुत से देश हमारी तरफ देख रहे हैं कि India उदाहरण पेश कर सकता है। यही नहीं, Raghuram Rajan ने देश की इकोनॉमी 2023 में बहुत ही ज्यादा जो है मुश्किलों से गुजरेगी, मुश्किल भरा समय हो सकता है, ऐसा जो है उनके द्वारा जो भविष्यवाणी भी की गई थी, ऐसा उनके द्वारा कहा भी गया था। तो साफ तौर पर Raghuram Rajan जो है कई ऐसे इंसिडेंट हैं जहां पर Rahul Gandhi के साथ, Rahul Gandhi के लिए, Rahul Gandhi की बातें, Rahul Gandhi का इंटरव्यू, Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा, Rahul Gandhi के कई जगह इंस्टेंट जो है वो साथ नजर आते हैं। और अब इस तरीके की जो बयानबाजी कर रहे हैं उससे ashwini vaishnaw जो है वो बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं नदारत नजर आए। वैष्णव ने कहा कि राजन किसी और की तरफ से शैडो बॉक्सिंग जो है वो कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अच्छी बात नहीं है, शैडो बॉक्सिंग में हवा में पंच मार जाते हैं, इसमें लड़ने के लिए कोई विरोधी नहीं होता है। और राजन का जब राजनीति करनी है तो वो खुलकर सामने आना चाहिए, खुलकर राजनीति करना चाहिए। और राजन इसी साल जनवरी में Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा में भी शामिल हुए थे। यानी साफ तौर पर उनका कहने का यही तात्पर्य है कि राजन जो है वो Rahul Gandhi या किसी इसी तरीके के नेता की तरफ से, खासकर Rahul Gandhi या Congress की तरफ से वो बोलते हैं, लेकिन अगर उन्हें राजनीति करनी है तो स्पेसिफिक पार्टी, स्पेसिफिक आप कह सकते हैं कि बैनर के साथ आके राजनीति करें। राजनीतिक करना है लेकिन उसमें अगर आप कहेंगे कि एक न्यूट्रल, एक इकोनॉमिस्ट होकर उन्हें राजनीति करना है, जो कि कहीं ना कहीं एक गलत व्यू जो है लोगों को उनके बारे में देता हुआ नजर आता है। और यही कारण है कि ashwini vaishnaw का कहना है कि अगर राजनीति करनी है तो खुलकर करिए, शैडो बॉक्सिंग मत करिए, किसी और की बातें जो है वो मत बोलिए, किसी और के कह सकते हैं जुबानी मत बोलिए, आपके जो विचार हैं, आपकी जो चीजें हैं उसे आप व्यक्त करिए, बट किसी और के बारे में मत बोलिए। उन्होंने यही कहा कि Raghuram Rajan अब राजनीतिज्ञ बन चुके हैं, किसी की ओर से जो है अब पीछे से वो वार कर रही है। खासकर इनका निशाना Congress की तरफ ही था, जहां पर उन्होंने बिना नाम लिए ये बातें कही। ashwini vaishnaw ने Raghuram Rajan के कथित बयान जो है उस पर उन्होंने सवाल किया था कि भारत प्रोडक्शन लिंक्ड जो है इंसेंटिव योजना के तहत मोबाइल फोन का निर्माण नहीं कर रहा, बल्कि केवल उसे असेंबल कर रहा है। तो उसके बाद ashwini vaishnaw ने उन्हें पूरा तरीका भी समझा दिया कि जितनी भी आप कह सकते हैं देश है जो कि इस काम को जब आगे बढ़ाते हैं तो पहले वो असेंबलिंग का काम ही करते हैं, उसके बाद फिर वो आगे जो है स्टेप लेते हैं। तो ऐसे में उन्होंने कहा कि हवा में कुछ भी कह देते हैं, हवा में कोई भी बात करने से सच्चाई सामने नहीं आ जाती है, तथ्यों को जानना होता है, चीजों को मानना होता है, उसके बाद उन्हें पता चलता है। उन्होंने कहा कि वो अच्छे अर्थशास्त्री जब राजनीति जो राजनीतिज्ञ बन जाते हैं तो वो अपनी आर्थिक जो समझ है वो खो देते हैं, क्योंकि फिर एक राजनीति से आप कह सकते हैं जुड़े हुए एक प्रॉपर इन्फ्लुएंस्ड विचार होते हैं, ऐसे विचार जिसमें यह कहा जाता है कि लोकतंत्र खतरे में है, ऐसे विचार जहां पर विदेश में जाकर भारत के बारे में जहर उगला जाता है, ऐसे विचार जहां पर कहा जाता है कि संसद में माइक बंद करा दिए जाते हैं, ऐसे विचार जहां सरकार को हमेशा चीन के मामले पर घेरा जाता है, ऐसे विचार जहां चीन के मामले आते हैं तो सरकार के आप कह सकते हैं कि सरकार को सिर्फ नीचा और यहाँ तक कि आप कह सकते हैं सेना के खिलाफ भी बयान दिए जाते हैं। तो ऐसी मानसिकता, ऐसे विचार जब वो इन्फ्लुएंस्ड होके कोई अर्थशास्त्री कहता है, जब कोई अर्थशास्त्री राजनीतिक बन जाता है और इसे लेकर बयान देता है तो उनके विचार हमेशा इन्फ्लुएंस्ड होते हैं और ऐसे में ये मिसगाइडेड भी होते हैं। तो यही बात जो है ashwini vaishnaw द्वारा कहा गया है। ashwini vaishnaw ने यही चीज कही कि आर्थिक समझ ये खो देते हैं जब अर्थशास्त्री राजनीतिक हो जाते हैं, और अगर उन्हें राजनीतिज्ञ बनना ही है तो स्पष्ट तौर पर खुलकर सामने आए और खुलकर अपनी बात को सामने रखे, जिस पार्टी के लिए कह रहे हैं उनका नाम भी सामने रखे और राजनीति खुलकर करे, वोट मांगे, चुनाव लड़े। तो ऐसे में अब ये देखना दिलचस्प होगा कि ashwini vaishnaw के इस बयान पर क्या प्रतिक्रिया जो है देखने के लिए मिलती है Raghuram Rajan की तरफ से, क्या कुछ Raghuram Rajan द्वारा कहा जाता है ashwini vaishnaw के इस बयान पर, इसे भी हम आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो Comment सेक्शन में Comment करके जरूर साझा करिए। धन्यवाद।